Madhya Pradesh बीजेपी के कैप्टन और खजुराहो से बीजेपी के प्रत्याशी विष्णुदत्त शर्मा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, क्योंकि लोकसभा की लड़ाई लड़ी जा रही है। वी.डी. शर्मा क्या आपने आपके लिए वॉक ओवर मांग रहे हैं, क्योंकि विपक्षी गठबंधन सीट शेयरिंग में सपा को खजुराहो दी गई थी, लेकिन खजुराहो में सपा कैंडिडेट का नामांकन रिजेक्ट हो गया। पूरे Madhya Pradesh के साथ साथ उन उनतीस सीटों के साथ साथ वो अपना चुनाव भी लड़ रहे हैं। कितना टफ मान रहे हैं, बातचीत के जरिए जानेंगे। सर, चुनाव चरम पर आ गया, पीएम से लेकर अमित शाह Madhya Pradesh के दौरे पर आ रहे हैं, आपको राह आसान हो गई सपा कैंडिडेट के फॉर्म रिजेक्ट होने से?
देखिए, हम चुनाव में जब उतरते हैं तो हम चुनाव लड़ने के लिए उतरते हैं और इसलिए किसी के फॉर्म रिजेक्ट होने का या रिजेक्ट होने से ना हम इंतजार करते हैं, ना हम इस प्रकार की भावना रखते हैं। हमें तो आनंद तब आता कि सपा हो या कोई और हो, सामने प्रतिद्वंदी जब होता है और चुनाव लड़ते हैं तो उसका अपना आनंद होता है और उस जीत का ही अलग आनंद है। इसलिए कांग्रेस ने मैदान छोड़ा, जनता का आशीर्वाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए जनता का संकल्प है। खजुराहो की जनता आशीर्वाद दे रही है तो कांग्रेस छोड़ के भाग गई। सपा गठबंधन में इंडी गठबंधन को मिली तो सपा के लोगों ने जो भी किया हो, कांग्रेस और सपा का आपसी अंतर्द्वंद, अंतरकलह आज से नहीं था, विधानसभा के समय से था और लगातार एक दूसरे को किस प्रकार की भाषाएं बोली गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब क्या किया कांग्रेस के एडवोकेट ने, सपा के प्रत्याशी के साथ क्या किया, ये तो वही वही जान सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं तो खेला हुआ।
हम्म।
तो इसलिए सपा के कैंडिडेट को भी जो भी हुआ हो वो प्रत्याशी के तौर पर उनका प्रचार रद्द हो गया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता इस चुनाव को प्रत्येक बूथ पर लड़ रहा है, चाहे कोई सामने हो या ना हो, हम बूथ पर चुनाव लड़ेंगे और ऐतिहासिक बहुमत से हर बूथ पर भारतीय जनता पार्टी विजयश्री हासिल करेगी।
हम्म। 29 छोड़िए, आपकी सीट की बातचीत कर रहा हूं पहले। खजुराहो में क्या टारगेट लेकर चल रहे हैं?
देखिए, खजुराहो में पिछली बार हम 173 बूथ, बाईस सौ तिरानवे में से केवल एक सौ तिहत्तर बूथ हम हारे थे।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी को खजुराहो लोकसभा में 2019 के चुनाव में चार लाख तिरानवे हजार से जनता ने आशीर्वाद दिया था। पैंसठ प्रतिशत वोट भारतीय जनता पार्टी को खजुराहो लोकसभा के अंदर मिला। इसलिए मेरा ऐसा मानना है कि इस बार का चुनाव हम एक सौ तिहत्तर बूथ जीतने का हमारा टारगेट जो शेष बचे थे, और हर बूथ पर चार तीन सौ सत्तर नए वोट जो प्रधानमंत्री का संकल्प है,
हम्म। हम्म।
और इस बार हम 75 से 80 परसेंट वोट भारतीय जनता पार्टी को मिले, ये भारतीय जनता पार्टी का हम सब कार्यकर्ताओं का टारगेट है और ये सब पूरा करेंगे।
अमूमन ये होता है कि वोट परसेंटेज बढ़ता है तो सिटिंग गवर्नमेंट के अगेंस्ट वोट पड़े, ये कहा जाता है, लेकिन मैं प्रचार के दौरान आपको देख रहा हूँ, आप लोगों से बातचीत कर रहे हैं तो यही कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वोट करने जाएं, वोट परसेंटेज बढ़े। पहली बार ऐसा देख रहे हैं हम।
ये मोदी जी का कमाल है और मोदी है तो मुमकिन है, और ये भी मोदी की गारंटी है कि वोट परसेंट बढ़ेगा तो भारतीय जनता पार्टी का वोट शेयर बढ़ेगा, ये भी मोदी जी की गारंटी है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मोदी जी ने आज
हम्म।
देश की जनता का विश्वास जीता है। मोदी जी के काम ने, मोदी जी के गुड गवर्नेंस ने, मोदी जी के जो देश के लिए उन्होंने जो किया है, तो जनता का विश्वास प्रधानमंत्री पर जागृत हुआ एक नेता के नाते से। जो मैं कभी कहता हूं कि इतिहास में नेता शब्द पर या नेता के प्रति सम्मान था तो सुभाष चंद्र बोस को लेकर के था देश के अंदर, लेकिन आज अगर उस भूमिका में है तो उसी प्रकार से आज नेता पर, नेता शब्द पर जनता को विश्वास है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर विश्वास है।
एग्जैक्टली। उन्होंने सुभाष चंद्र बोस जी ने एक नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।
और वो चरितार्थ हुआ, देश को आज़ादी मिली। और सुभाष चंद्र बोस, आज हमें गर्व है कि सारे गुलामी के प्रतीक प्रधानमंत्री,
हम्म।
और वो कर्तव्य पथ भी बना। और सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा भी भारत के इतिहास में किसी ने लगाने की हिम्मत और गौरव के साथ की तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और
सुभाष चंद्र बोस को जो सम्मान मिलना चाहिए वो कांग्रेस पार्टी हितैषी बनकर नहीं।
कांग्रेस पार्टी कभी किसी को सम्मान न दे सकती, न दिया है।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी तो क्रांतिकारियों का अपमान भी करती है, कांग्रेस पार्टी तो आतंकवादियों का परोक्ष अपरोक्ष समर्थन करती है, कांग्रेस पार्टी तो देश तोड़ने वाले, देश के टुकड़े करने वाली गैंग का कंधे से कंधा मिला करके चलती है। और राहुल गांधी, सोनिया गांधी, गांधी परिवार तो दिन भर यही काम करता है। Madhya Pradesh के हमारे दिग्विजय सिंह, वो तो 24 घंटे भारत का मान अपमान कैसे किया जाए, भारत को कहाँ प्रहार किया जाए, संस्कृति पर कहाँ चोट की जाए, हिंदुत्व को कैसे बदनाम किया जाए, ये दिग्विजय सिंह 24 घंटे करते हैं। तो ये कांग्रेस का मूल करेक्टर है। इसलिए चाहे क्रांतिकारियों का सम्मान हो, जिन्होंने देश के अपनी भूमिका निभाई, उनका मान सम्मान हो, आदिवासी भाई बहन क्रांतिकारियों को अगर किसी ने किया, बाबा साहब अंबेडकर के लिए किसी ने किया, सुभाष चंद्र बोस के लिए किसी ने किया, तो किसने किया? भारतीय जनता पार्टी की सरकार में माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया।
मुझे याद आ रहा है कि बाबा साहब अंबेडकर जब चुनाव लड़े थे तो वो चुनाव हार गए थे।
योजनाबद्ध योजनाबद्ध तरीके से कांग्रेस ने हराया था।
क्या उनकी राजनीतिक हत्या हुई थी?
लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि बाबा साहब अंबेडकर को योजना से कांग्रेस ने नेहरू जी ने चुनाव हराया था,
क्यों?
इसलिए कि वो योग्य व्यक्ति थे। अगर वो सदन में पहुंचेंगे तो उनके अपने अनुसार चीजें तय होंगी।
कुर्सी बैठ जाती। हम्म।
तो ये कांग्रेस का मूल कैरेक्टर रहा है। बाबा साहब को कभी ने आगे नहीं बढ़ने दिया। बाबा साहब को अगर भारत रत्न से लेकर बाबा साहब ने जीवन में जिन स्थानों पर गए उन स्थानों पर भी आज पंच तीर्थ बनाने का किसी ने काम किया है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
टास्क बड़ा है, उनतीस सीटें जितानी है आपको। कार्यकर्ता को आपने लंबे समय से गढ़ा है। मुझे याद है, मैं जब पढ़ता था तो मैं देखता था आप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद संघ की जब पॉलिटिक्स करते थे तो कार्यकर्ताओं से, युवाओं से सबका लगाव है आपका। अब क्या उनतीस सीट जीतने की सिचुएशन में Madhya Pradesh बीजेपी आ गई है?
उनतीस की उनतीस सीटें तो हम जीतेंगे ही। छिंदवाड़ा में जो हमारी एक सीट बची थी, इस बार प्रमोद जी छिंदवाड़ा मात्र जीत नहीं रहे हैं, छिंदवाड़ा में रिकॉर्ड जीत हो रही है।
हम्म। हम्म।
कमलनाथ को लोगों ने वहां से नकार दिया है और नकुलनाथ को तो लोगों ने उखाड़ करके फेंक दिया है। भारतीय जनता पार्टी का एक सामान्य कार्यकर्ता चुनाव लड़ रहा है, हमारे जिले का अध्यक्ष है, और ऐसा कार्यकर्ता चुनाव जीतेगा और हर बूथ पर भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। क्योंकि मैंने छिंदवाड़ा में कहा था कि छिंदवाड़ा किसी का गढ़ नहीं है, गढ़ किसी का है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मोदी की गरीब कल्याण की योजनाओं के हितग्राहियों का गढ़ है। और आपको आश्चर्य होगा, चौदह लाख प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत कार्ड जो पांच लाख रुपए का फ्री में इलाज कराने का अधिकार देते हैं, Madhya Pradesh के अंदर एक नंबर पर कहीं है तो छिंदवाड़ा के अंदर है।
हम्म।
ये ताकत है भाजपा की। मोदी जी का नेतृत्व है और भाजपा का संगठन का तंत्र मजबूती के साथ बूथ बूथ पर काम कर रहा है।
आजकल आप ज्वाइनिंग बहुत करा रहे हैं ऐसा। जब से आप प्रदेश अध्यक्ष बने हैं तो कांग्रेस पार्टी को झटके पे झटके, झटके पे झटके, हौले हौले कभी तेजी से दिए जा रहा है। बीच में ऐसा दिया कि भगदड़ अब तक समाप्त नहीं हो रही। बीच में सुना था कि नाथ के आने की अटकलें लग रही थी, लेकिन आप कह रहे हैं कि राम विरोधी हैं तो इसलिए गेट बंद कर दिए।
देखिए, इनके इन, इनकी अटकलें लगे, इनके गेट तो जनता ने ही बंद कर दिए। ये चुनाव राम भक्तों और रामद्रोहियों के बीच है। ये चुनाव उन लोगों के बीच है जो देश को बदनाम करना चाहते हैं, और ये चुनाव उन लोगों के बीच है जो देश के लिए अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं।
ये चुनाव उन लोगों के बीच में जो गरीबों को लूटना चाहते हैं, ये चुनाव उन लोगों के बीच में है जो गरीबों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना चाहते हैं, ये चुनाव उन लोगों के बीच में है जो भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाना चाहते हैं, लेकिन वो कांग्रेस है जो भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी हुई कांग्रेस है। इसलिए इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज देश के अंदर इतिहास बनाने का काम जनता के आशीर्वाद से हो रहा है। और मैं ऐसा मानता हूं कि 29 की 29 सीटें हर बूथ पर भारतीय जनता पार्टी जीत करके Madhya Pradesh में इतिहास बनाएगी। अब की बार 400 पार का नारा भी भारतीय जनता पार्टी पूरा करेगी।
ये कांग्रेस से बड़ी तादाद में कांग्रेसी बीजेपी में आ रहे हैं लगातार। जीतू पटवारी जब से प्रदेश अध्यक्ष बने, ये भगदड़ रुक नहीं रही है। वो कह रहे हैं कि लिस्ट तो बता दीजिए।
देखिए, जो लोग आ रहे हैं कांग्रेस से भी आ रहे हैं, अन्य दलों के भी आ रहे हैं, लेकिन आज आपने देखा होगा कि कटनी के अंदर
मॉर्निंग वॉक करते करते ज्वाइन कर रहे हैं लोग।
मॉर्निंग वॉक करते हुए जो मॉर्निंग वॉक की योगा क्लासेस चलाने वाले और समाज के प्रतिष्ठित डॉक्टर, डॉक्टर जसूजा, डॉक्टर गुप्ता और बड़ी संख्या में ऐसे लोगों ने सदस्यता ग्रहण की।
हम्म।
उन्होंने कहा मुझे कि सांसद जी हम आपके साथ ज्वाइन करना चाहते हैं क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ताकत मिलनी चाहिए। ये मोदी जी का कमाल है।
लोगों का मन बदल रहा है,
आर्टिस्ट भी आ रहे हैं, खिलाड़ी भी आ रहे हैं, डॉक्टर भी आ रहे हैं, सामाजिक कार्यकर्ता आ रहे हैं, समाज में अच्छा काम करने वाले लोग आ रहे हैं और राजनीतिक दलों के अच्छे लोग भी आ रहे हैं।
लोगों का मन बदल रहा है।
लोगों का मन बदल रहा है, लोगों को विश्वास जागृत हो रहा है और लोगों को लगता है कि देश के लिए कुछ करना है, प्रदेश के लिए कुछ करना है, अपने जीवन में कुछ करना है, तो राजनीतिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी के साथ, मोदी जी के साथ जाकर के हम देश के लिए कुछ कर सकते हैं।
पीसीसी दफ्तर नहीं पहुंच रहे हैं कमलनाथ, छिंदवाड़ा में डेरा डाल के बैठ गए।
चाहे वो डेरा डालें, चाहे वो कुछ करें। मैंने बहुत पहले एक बार कहा था, एक संकेत दिया था कि कमलनाथ और उनके बेटे लगे रहे।
हम्म। हम्म।
एक वार्ड पार्षद का इलेक्शन जिसमें 3 बूथ थे, तीनों बूथों पर कांग्रेस चुनाव हारी।
हम्म। हम्म।
मैंने उस दिन कह दिया था ये संकेत है, ये छोटा प्रयोग जरूर है, लेकिन ये संकेत है कि कांग्रेस अब छिंदवाड़ा से उखड़ गई। तो आज छिंदवाड़ा से कांग्रेस नेस्तनाबूत हो रही है और भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल खिल रहा है।
क्या राम विमुख हो गई है कांग्रेस पार्टी? क्योंकि कमलनाथ तो कहते हैं मैं हनुमान भक्त हूं, दिग्विजय कहते हैं मुझसे बड़ा सनात-, सनातनी कोई नहीं है।
दोहरा चरित्र के लोग हैं, डबल करेक्टर नहीं चलता, फेस बदलते हैं, अंतर मन भी बदलते हैं, 24 घंटे झूठ बोलते हैं, गरीबों को लूटने का इन्होंने काम किया है।
भेष बदल लिया।
तो इसलिए जनता भी इनको अब जान गई है, ये एक्सपोज हो गए हैं कि गरीब जनता का खून चूस करके ये कहां से कहां पहुंच गए।
लेकिन आज देश का प्रधानमंत्री एक गरीब माँ का बेटा जब बनता है तो गरीब माँ का बेटा गरीबों का दर्द भी जानता है।
हम्म।
ये गरीबों को लूट करके अरबपति बने हैं, उद्योगपति बने हैं और छिंदवाड़ा में बने, कहाँ से बन गए, कहाँ से आया? तो इसलिए उस गरीब का दर्द और आह भी कभी अपना काम करती है।
यानी कमलनाथ और उनका परिवार जनता के वोट से जीता और व्यवसाय में जुटा रहा।
यही किया है और क्या किया है? मैंने तो बहुत पहले कहा था
हम्म। विकास नहीं किया।
कि इन्होंने इनके इनके अंतर करेक्टर आप देखेंगे तो क्या रहे हैं ये देश के अंदर। जब कैबिनेट के मंत्री थे तब क्या किया, इनके भांजे क्या कर रहे हैं, इन्होंने कितना करप्शन किया। ये तो करप्शन में आकंठ डूबे हुए लोग हैं।
और दिग्विजय सिंह जीत कर
लेकिन दिग्विजय सिंह तो इस देश के अंदर जो मुझे लगता है कि भारत के अंदर एक मात्र आदमी ऐसा होगा जो हमेशा भारत के खिलाफ आतंकवाद का समर्थन करना और भारत के संस्कृति पर, हिंदुत्व पर आक्रमण करने में उन्हें रस आता है, आनंद आता है, मजा आता है।
इसी इसीलिए नेता बने बैठे
नेता इसलिए बने, सोनिया गांधी इसलिए पसंद करती है,
विदेशियों के हित की बात कर।
इसी इसीलिए करते हैं, इसलिए इनको पसंद करती है कांग्रेस। कांग्रेस मतलब सोनिया गांधी, राहुल गांधी, वही तो कांग्रेस है।
हम्म।
कांग्रेस कहाँ बची है?
हम्म।
गुलामी के प्रतीकों में मोदी जी ने सब समाप्त कर दिए, एक बचा है जो थोड़ा बहुत कहीं है, वो है कांग्रेस, जो इस चुनाव में ये गुलामी का प्रतीक भी समाप्त हो जाएगा। मेरे संसदीय क्षेत्र खजुराहो से तो मैदान छोड़ के भाग गई कांग्रेस, तो बूथ बूथ पर से समाप्त हो गए। अब देश के अंदर भी कांग्रेस का अस्तित्व खत्म हो जाएगा और ये भी गुलामी का प्रतीक समाप्त होगा।
सपा वो जो एक बार राम मंदिर आंदोलन को लेकर आप एक कार्यक्रम के दौरान घेर रहे थे।
नहीं, घेर नहीं रहे थे। आप मुझे बताइए,
हम्म।
ये देश का जनमानस अपने भगवान आराध्य राम के लिए,
हम्म।
जो इस भारत पर बाबर ने आक्रमण करके मंदिर को तोड़ा था और भारत पर एक कलंक के तौर पर बाबरी ढांचा बना था, देश के जनमानस ने, देश की जनता ने उस बाबर की निशानी होगी या बाबर का जो ढांचा होगा उस ढांचे को नेस्तनाबूत कर दिया और नेस्तनाबूत करके नारा दिया कि राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे।
बाबर की निशानी, बाबर की निशानी। हम्म।
तब गोलियां किसने चलाई? यही मुलायम सिंह थे, यही समाजवादी पार्टी थी।
किसने?
राम भक्तों को भून दिया गया। राम भक्तों पर किस प्रकार के आक्रमण हुए, 500 सालों के वर्षों में लोगों ने लाखों बलिदान दिए। लेकिन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब देश के अंदर सत्ता संभालते हैं और आशीर्वाद भगवान का मिलता है, शक्ति मिलती है, तो राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का
हम
अवसर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिलता है और उस प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण कांग्रेस को भी जाता है, सपा को भी जाता है, बसपा को भी जाता है, सबको जाता है। लेकिन इन सब के पेट में दर्द होता है और इन सबने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का बहिष्कार किया। इसलिए मैंने कहा कि जिन्होंने राम का अपमान किया है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा जिसको लेकर के करोड़ों करोड़ भारतीयों ने जश्न मनाया, दुनिया के इतिहास में गौरव का दिन मना, अमृतकाल की 22 जनवरी को शुरुआत हुई, लेकिन राहुल गांधी सोनिया गांधी को दर्द हुआ, अखिलेश यादव को सपा को दर्द हुआ, बसपा की मायावती को दर्द हुआ, इन सबको दर्द हुआ और उन्होंने बहिष्कार किया। तो मेरी संसदीय क्षेत्र खजुराहो तो रामलला की भूमि है, भगवान राम प्रत्यक्ष वहां पधारे हैं अगस्त मुनि का आश्रम है पन्ना के अंदर, तो उस भूमि पर रामद्रोही कैसे रोक सकते हैं? वो तो राम भक्तों की भूमि है, वो रज राम की रज है जो आज हम माथे से लगाते हैं। तो वहां के लोगों ने कहा, उस समय चार लाख बानवे हजार केवल एक सौ तिहत्तर बूथ जीते थे, और लोगों ने कहा था इस धरती पर रामद्रोहियों को कदम भी नहीं रखने देंगे। तो कांग्रेस पहले ही छोड़ के भागी और सपा के लोगों को लगा कि अब तो क्या होगा, तो वो तो गुणा भाग करके ही छोड़ के भाग गए।
अगस्त ऋषि का श्राप लग गया।
अगस्त ऋषि का श्राप लग गया या अगस्त ऋषि भगवान राम की जो भूमि है, राम भक्त जागृत हो गए और राम भक्तों की शक्ति और राम राम भक्तों का माहौल देख करके मैदान छोड़ के भाग गए।
हम्म।
अब जनता ने तय कर लिया है, खजुराहो के संसदीय क्षेत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पुनः प्रधानमंत्री बनाने के लिए अमित शाह जी की कुशल रणनीति पर इस बार खजुराहो एक एक बूथ पर जीत का आज तक का इतिहास बनाएगी।
वी.डी. शर्मा सबसे ज्यादा मार्जिन से Madhya Pradesh में जीतने वाले हैं।
देखिए, हम तो अपना कर्तव्य करते हैं, काम करते हैं, मेहनत कार्यकर्ता कर रहा है, हम चुनाव को हर बूथ पर लड़ रहे हैं, जनता का आशीर्वाद होगा और प्रचंड बहुमत से जनता आशीर्वाद देगी।
हम्म। मैंने देखा है कभी एरोगेंसी हावी नहीं होने देते आप। पिछले दिनों आप अपनी माता जी से मिले थे तो मैंने वो भावुक क्षण देखे, अमूमन आप दूर रहते हैं, वो, वो संभवतः मुरैना में रहती हैं, यदि मैं सही हूँ तो। तो क्या कहा था उन्होंने? क्योंकि आ, मेरी और आपकी संस्कृति गांव की रही है, कितने स्ट्रगल के बाद इस धारा में आना।
देखिए देखिए, अपने जीवन के अंदर अपने माँ और पिताजी का ही आशीर्वाद है, अपने परिवारजनों का सबका सहयोग है। मुझे पिताजी, मेरी माताजी मुझे जब मैं फुल टाइमर था तो मुझे कहती थी कि बेटा जहाँ भी तुम रहते हो अच्छे से रहो, खाना ठीक से खाना।
हम्म।
और पिताजी कहते थे बेटा जहाँ भी जाओ बस कोई गलत काम मत करना। तो वो दिशा परिवार के माँ पिता का आशीर्वाद है, परिवार के अन्य लोगों का आशीर्वाद है, परिवार के सभी लोगों का सहयोग है। उसका परिणाम है कि आज उस आशीर्वाद से अपनी इस यात्रा में आगे जो संभव हो सकता है वो कर रहे हैं और उसकी ताकत अपने परिवारजनों से भी और अपने मित्रों से, समाज में अपने सहयोगियों से सबसे मिलती है और यही आशीर्वाद बस बना रहा है, भगवान का आशीर्वाद बना रहे हैं, यही भगवान से भी यही प्रार्थना है।
हम्म। लास्ट में से एक सवाल है मेरा इंपॉर्टेंट, वो ये हो जाता है, पूरे Madhya Pradesh में समूचे आप घूम रहे हैं, राम मंदिर को लेकर मैं जनता से बातचीत कर रहा हूं, तो इस समय राममय नजर आ रहा है। पीएम मोदी के दौरे आगामी भी हैं, अमित शाह जी के भी दौरे हैं लगातार, तो इन सब माहौल के बीच में Madhya Pradesh की 29 सीट कंफर्म जीतने के लिए आप आसान्वित हैं। और आपकी जो अध्यक्ष जब बने आप Madhya Pradesh के, शुभ शुरुआत हुई, अब लंबा आपका कार्यकाल हो गया है, तो आ, आगे कैसे देख पा रहे हैं?
मैं ऐसा मानता हूं प्रमोद जी, उनतीस की उनतीस सीटें तो हम जीतेंगे ही।
हम्म।
देश राममय है, Madhya Pradesh भी राममय है, छिंदवाड़ा भी राममय हो गया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हर गरीब का जीवन बदला है, विकास के नए रिकॉर्ड बने हैं, सड़क, बिजली, पानी, गरीबी रेखा से 25 करोड़ लोग देश के अंदर ऊपर उठ करके आए हैं। Madhya Pradesh में ढाई करोड़ लोग ऊपर गरीबी रेखा से आए हैं। ये सामान्य घटना नहीं है देश की। ये कोई कर सकता है तो प्रधानमंत्री मोदी ही कर सकते हैं। और प्रधानमंत्री मोदी ने इस प्रकार के हर चीज की गारंटी देश के अंदर कौन है तो प्रधानमंत्री मोदी है। आतंकवाद समाप्त हो रहा है, भ्रष्टाचार मुक्त भारत बन रहा है, हर गरीब का जीवन बदल रहा है। अरे अल्पसंख्यक समुदाय के भाई और बहन भी कहने लगे, अभी ज्वाइनिंग किया बहुत लोगों ने मेरे क्षेत्र में। मैंने पूछा कि भाई क्यों ज्वाइन कर रहे हो?
पहली बार मुस्लिम इतनी बड़ी तादाद में
उनने कहा यस, लोग कह रहे हैं कि नहीं साहब आज तो महिलाएं ज्वाइन की, पार्षद।
हम्म, बहुत ज्यादा।
और कई लोगों ने कहा कि साहब हमारे जीवन में प्रधानमंत्री ने कोई पार्शियलिटी नहीं की, इसलिए हम प्रधानमंत्री मोदी को आज विश्वास करते हैं और उन पर हमें विश्वास है कि हमारे जीवन में भी बदलाव आ रहा है तो प्रधानमंत्री मोदी की गरीब कल्याण की योजनाओं से आ रहा है।
इसी से जुड़ा सवाल था, जब आप अध्यक्ष बने तो Madhya Pradesh में शुभ शुभ शुरुआत हुई, अब लंबा सेकंड कार्यकाल के बाद भी आपका लंबा वक्त खिंच गया है, अब अब आ, टास्क क्या मानकर चल रहे हैं? क्या आप जो काम आपने सोच रखा था संगठन अध्यक्ष के तौर पर वो काम पूरा हो गया है?
देखिए, संगठन का काम ये तो सतत चलने वाली प्रक्रिया है। व्यक्ति तैयार होते हैं, फिर नए लोग आते हैं, फिर नए लोग तैयार होते हैं, ये प्रोसेस है और हम प्रोसेस का एक हिस्सा हैं, हम उस पर काम करते थे।
हम्म।
भा-, भाजपा एक ऐसा दल है जो देश के अंदर नहीं दुनिया के अंदर एक विशिष्ट कार्य पद्धति का है, एक स्पेशल कार्य वर्किंग सिस्टम। आज दुनिया के देश भारतीय जनता पार्टी के इलेक्शन कैंपेन को सीखने के लिए, देखने के लिए आ रहे हैं।
एमपी मैंने देखा है, आपका बूथ मैनेजमेंट भी,
कि वो लोग वो लोग आकर के देखना चाहते हैं कि आखिर मोदी में ऐसा क्या अट्रैक्शन है। तो ऐसे लोगों को कहा जा रहा है कि आप आइए, भाजपा के संगठन तंत्र को देखिए।
एक आपका बूथ मैनेजमेंट की भी बहुत तारीफ हुई थी।
ये ये बूथ ही देखिए, दुनिया का लोकप्रिय नेता है, ताकतवर नेता है, लेकिन बात किसकी कर रहे हैं? मेरा बूथ सबसे मजबूत, प्रधानमंत्री मोदी। हर बूथ पर 370 नए मत लेकर के आना। कौन टास्क दे रहा है? प्रधानमंत्री। अमित शाह जी क्या कर रहे हैं? मैं बूथ के कार्यकर्ताओं से बात करूंगा। नड्डा जी किसका सम्मेलन कर रहे हैं? बूथ अध्यक्षों का सम्मेलन कर रहे हैं। हमने Madhya Pradesh के अंदर चौसठ हजार पांच सौ तेईस बूथों पर बूथ अध्यक्ष को नेता बनाया है। बूथ अध्यक्ष हमारा नेता है। हम बूथ पर जाते हैं तो प्रदेश अध्यक्ष, मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, इनके साथ अगर वहां कोई बैठता है तो बूथ का अध्यक्ष अध्यक्षता करता है।
एक बल्क सवाल है, 370 हटाई तो विरोध होने लगा, और तीन तलाक कानून लाया गया तो विरोध होने लगा, सीएए आया तो विरोध होने लगा, जो भी राम मंदिर का फैसला हुआ तो विरोध होने लगा, जो बड़े फैसले होते हैं एक तरफा विरोध होने लगता है।
भारत के मान और सम्मान में कुछ भी होगा,
हम्म,
भारत को दुनिया के अंदर कहीं भी कोई अगर भारत को अप्रिशिएट करेगा,
हम्म,
गरीबों का कल्याण कहीं भी होगा, हिंदुत्व का, संस्कृति का कहीं लोग अगर अप्रिशिएट करेंगे तो कांग्रेस जरूर विरोध करेगी। और ये जो इंडी गठबंधन है ना, ये तो ये गठबंधन ही इस बात का है कि हम सब चोर चोर मौसेरे भाई सब इकट्ठे हो जाते हैं और बाद में फिर लड़ने लग जाते हैं।
हम्म।
तो ये इंडी गठबंधन घमंडिया गठबंधन है और यही गठबंधन इस प्रकार के सब इकट्ठे हुए लोगों का समूह है। इसलिए ये हमेशा देश पर आक्रमण करने का काम करते हैं। राहुल गांधी जाकर के विदेश में भारत को बदनाम करने का काम करता है, ये होता है देश के अंदर। और इसलिए देश इनके ऊपर आक्रोशित है कि प्रधानमंत्री मोदी जी एक और देश का मान सम्मान बढ़ा रहे हैं, एक और भारत का दुनिया में आज डंका बज रहा है, भारत के नेतृत्व पर दुनिया का विश्वास जागृत हो रहा है, और दूसरी ओर ये भारत के नेतृत्व को, प्रधानमंत्री मोदी को और भारत को बदनाम करने का काम कर रहे हैं। ये देश के जनमानस ने, देश की जनता ने समझ लिया है।
अच्छा, छत्तीसगढ़ के एक पूर्व मुख्यमंत्री हैं, Madhya Pradesh के एक पूर्व मुख्यमंत्री हैं। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल और Madhya Pradesh में दिग्विजय सिंह। ईवीएम पर भरोसा नहीं होता है, कह रहे हैं कि हम तो तीन सौ चौरासी से ज़्यादा कैंडिडेट खड़े करेंगे, बैलेट पेपर से ब-, वो इलेक्शन होंगे और हम जीतेंगे,
देश किसी पूर्व मुख्यमंत्री के कहने से नहीं चलता, देश कानून से चलता है, देश कानून से चलता है और कानून अपना काम करता है।
पर वो खड़े कर रहे हैं कैंडिडेट। हम्म,
दिग्विजय सिंह या भूपेश बघेल इलेक्शन कमीशन नहीं है, और इलेक्शन कमीशन को व्यवस्था बनानी होती है तो देश के अंदर उस पर मंथन होता है, देश पर उसके बारे में दस लोग, देश के प्रबुद्ध लोग विचार करते हैं।
हम्म, हम्म,
लेकिन वो हार के डर से अपनी जमानत जब्त होने के डर से वो इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप लगाना ये उनका हमेशा से चरित्र रहा है। झूठ तो वो बोलते ही हैं, इसलिए दोनों की जमानत जब्त होगी और इसलिए देश की जनता इनको नकार चुकी है।
दोनों की जमानत जब्त हो रही है। आखिरी सवाल, Madhya Pradesh के नए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव हैं, आप संगठन के मुखिया हैं, कैसा कोऑर्डिनेशन इस वक्त चल रहा है और दो सत्ता और संगठन का कोऑर्डिनेशन स्टेट के विकास के लिए कितना जरूरी होता है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी चाहे माननीय शिवराज सिंह चौहान थे या आज डॉक्टर मोहन यादव हैं, हम सब लोग मिलकर के सामूहिक नेतृत्व पर ही विश्वास करते हैं। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता टीम स्पिरिट से काम करता है, तो हमारी सबकी एक टीम है। आज डॉक्टर मोहन यादव जी और हम एक साथ एक सूत्र में, और जिसको कहते हैं बेहतर समन्वय के साथ हमारी सत्ता और हमारा संगठन, सत्ता नीतियां बनाती है और उन नीतियों को जमीन पर उतारने का काम भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ब्रांड एम्बेसडर की भूमिका में बूथ बूथ पर, गांव-गांव में, घर-घर में करता है। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी हमें यही कहते हैं कि आयुष्मान भारत कार्ड बनाए।
हम्म।
आज़ादी के इतिहास में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने पांच लाख रुपए किसी गरीब को इलाज कराने का अधिकार दिया है और ये कहा कोई गरीब भारत के अंदर मोदी के रहते पैसे के अभाव में इलाज से वंचित नहीं होगा। उस योजना को जमीन पर बेहतर कौन उतार रहा है? तो हमारे बूथ का कार्यकर्ता, पन्ना प्रमुख, पन्ना समिति, बूथ समिति का सदस्य, वो कार्यकर्ता हमारा ब्रांड एम्बेसडर है और वो इस काम को कर रहा है।
ये
और मोदी जी इस बात पर कार्यकर्ता का अप्रिशिएशन करते हैं, नड्डा जी करते हैं, माननीय अमित शाह जी करते हैं, हम सब लोग करते हैं। तो भाजपा का इस संगठन का तंत्र बड़ी ताकत है और जो प्रधानमंत्री मोदी के या राज्य सरकार की गरीब कल्याण की योजनाओं के हितग्राही, ये हमारी ताकत है। इसलिए उनको घर घर में जाकर के लाभान्वित कराना और लाभान्वित करते हुए उनके साथ उनके आंखों में खुशी रहे, इसके लिए भाजपा का कार्यकर्ता भी अथक मेहनत और परिश्रम करता है।
Thank you so much sir Zee Media से बातचीत के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रमोद जी, बहुत अच्छा लगा आज।
Madhya Pradesh बीजेपी के कैप्टन वी.डी. शर्मा साहब से हम बातचीत कर रहे थे। खजुराहो से बीजेपी के प्रत्याशी हैं दिग्विजय सिंह और भूपेश बघेल पर निशाना साधा है। कहा है कि जमानत जब्त होने वाली है, इसलिए ईवीएम पर ठीकरा फोड़ने की शुरुआत कर रहे हैं और इसीलिए तीन सौ चौरासी से ज्यादा कैंडिडेट खड़े करने की इनकी तैयारी है, पर देश संविधान से चलेगा। बड़ा आरोप यह लगाया कि बाबा साहब को हराने का काम कांग्रेस पार्टी ने किया है। Madhya Pradesh में 29 सीट जीतने का दावा वी.डी. शर्मा ने किया है। प्रदेश अध्यक्ष जब वो बने तो Madhya Pradesh में सत्ता में बीजेपी की वापसी हुई और कांग्रेस पार्टी में जो भगदड़ 2020 से शुरुआत हुई वो अब तक जारी है। कहा है कि जो जिसका मन परिवर्तन हो रहा है, जो राम की तरफ आ रहा है, उसके बीजेपी के लिए द्वार खुले हैं। कैमरामैन रजत दुबे के साथ प्रमोद शर्मा, जी मीडिया, खजुराहो।